साथ हजार साल पुरानी रामायन कालीन संजीवनी बूटी पर जब शोध करताओं ने शोध किया, उसके बाद जो रहसे सामने आए उन्होंने सब के रौंग्टे खड़े कर दिये। जो लोग श्री राम और रामायन के होने पर संदेह कर रहे थे, वे भी इस खोज से हैरान हैं। संजीवनी बूटी के इस रहसे ने स्वैम शोध करताओं को हैरान कर रखा है। ऐसे में सभी के यही प्रश्ण हैं कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। आखिर कैसे साथ हजार साल पुरानी संजीवनी बूटी आज तक मौजूद है। और आखिर क्या है संजीवनी बूटी की पूरी कहानी जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। क्योंकि आज हम आपको जिस संजीवनी बूटी की कहानी सुनाने जा रहे हैं। ये वही संजीवनी बूटी है जिसे हनमान जी वैद्ध शुशेन के कहने पर मूर्चित लक्षमन हेतू लाए थे। संजीवनी बूटी के बारे में ये कहा जाता है कि ये बूटियां श्री लंका और हिमाले के कुछ गुप्त इस्थानों पर आज भी पाई जाती है। लेकिन आखिर क्या हुआ तब जब शोध करताओं के हाथ लगी ये संजीवनी बूटी और आखिर क्या मिला शोध करताओं को संजीवनी बूटी के शोध में आये जानते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले जै बजरंग बली कमेंट करना बिलकुल भी मत भूलिएगा भगवान हनमान जी की क्रपा आपके घर परिवार पर सधैव बनी रहेगी। रामायन के अनुसार संजीवनी बूटी नामक दुरलब और अत्यंत चमतकारी जड़ी बूटी में हर प्रकार के रहस्यमई गुण शामिल थे। संजीवनी बूटी ना सिर्फ घाहों के निवारण में कारगर थी बलकि ये अत्यंत घायलों वे म्रतकों को भी ठीक करने की ताकत रखती थी। रामायन काल में संजीवनी बूटी हर रोग का रामबान उपचार थी। लेकिन हिंदू धर्म गरंथों में हमें संजीवनी नामक ना सिर्फ बूटी का वर्णन मिलता है बलकि पुराणों में हमें संजीवनी नामक एक विध्या का भी वर्णन मिलता है। संजीवनी विध्या के माध्यम से म्रतकों को भी जीवित कर दिया जाता था ऐसा कहते हैं असुरों के गुरु शुक्राचार्य ने महादेव से संजीवनी विध्याप्राप्त की थी और वे इसके माध्यम से मरे हुए असुरों को जीवित कर दिया करते थे संजीवनी विध्या को शुक्राचार्य से सीखने के लिए गुरू ब्रहश्पती ने अपने एक शिष्य को शुक्राचार्य का शिष्य बना कर भेजा उसने ये विध्या सीख भी ली थी लेकिन शुक्राचार्य और उनके दैत्यों को जब इसका पता चला तो उन्होंने उसका वध कर दिया उसी संजीवनी विध्या के गुण संजीवनी बूटी में भी पाए जाते हैं रामायन में राम रावन युद्ध के समय जब हनमान जी को संजीवनी बूटी लाने को भेजा गया तब वे पूरी वनस्पती ही उठा लाए थे कहा जाता है हनमान जी चार प्रकार की वनस्पतियों को लाए थे सबसे पहली मृत संजीवनी जिसके माध्यम से मरे हुए लोगों को जिन्दा किया जाता था इसके बाद आती है विशाल्य करणी जिसके माध्यम से तीरों को निकाला जाता था और घावों को भरा जाता था इसके बाद तीसरी बूटी थी संधान करनी जो त्वचा ठीक करने के काम आती थी अंत में चोथी और आखरी सवर्ण्य करनी जो त्वचा का रंग बहाल करने के काम आती थी हनुमान जी बेशुमार वनस्पतियों में से इन्हें पहचान नहीं पाए तो पूरा परवत ही उठा लाए थे इस प्रकार लक्षमन जी को मरत्यू के मुख से खीच कर जीवन दान दिया गया इन चार वनस्पतियों में से मरत्संजीवनी सबसे महत्वपूर्ण है क्योंकि इसके बारे में कहा जाता है कि ये व्यक्ति को मरत्यु शैया से उठा कर पुनहे स्वस्त कर सकती है सवाल ये है कि ये चमतकारी पौधा कौन सा है इस बारे में क्रशी विज्ञान विश्वे विध्याले बैंगलूर्यू और वानी की महा विध्याले सिर्सी के डॉक्तर के एन गणेशया डॉक्तर आर वासुदेव तथा डॉक्तर आर उमाशंकर ने बेहद व्यवस्तित ढंग से इस पर शोध कर दो पौधों को चिन्नित कि किया है तो आखिर क्या मिला इन शोध करताओं को संजीवनी बूटी में शोध करताओं ने सबसे पहले भारत भर में विभिन भाशाओं और बोलियों में उपलब्ध रामायन के सारे संसकरणों को देखा क्या उन सब में किसी ऐसे पौधे का जिक्र मिलता है जिसका नाम मिलता जुलता हो उन्होंने भारतिये जैव अनुसंधान डेटाबेस लाइबरेरी में असी भाशाओं वैबोलियों में अधिकांश भारतिये पौधों के बोलचाल के नामों की खोज की उन्होंने संजीवनी या उसके परियाए वाचियों और मिलते जुलते शब्दों की परिणाम स्वरूप खोज में सत्रे ऐसी प्रजातियों के नाम सामने आये जब विभिन्न भाशाओं में इन शब्दों के उपियोग की तुलना की गई तो मात्र छे प्रजातियां शेश रहे गई इन शे में से भी तीन प्रजातियां ऐसी थी जो संजीवनी या उससे मिलते जुलते शब्द से सरवाधिक बार और सबसे ज्यादा एक रूपता से मेल खाती थी इनके सामान्य नाम रुदन्ती, संजीवनी बूटी और जीवका हैं शोध करताओं को इन ही में से एक का चुनाव करना था अगला सवाल ये था कि ये बूटियां आखिर किस परवतिये इलाके में पाई जाती हैं जहां हनमान जी ने इसे तलाशा होगा इन सभी खोजों और शोधों के बाद शोध करताओं ने दो बूटियों की खोजगी शोध करताओं ने सिले जिनेला, ब्रायोप्टेरिस और डेस्मोट्रायकम, फिंबरी एटम नामक ऐसी दो बूटियों की खोजगी जिनमें संजीवनी जैसे तत्व पाए गए डॉक्टर्स का दावा है कि इनके माध्यम से मरत या सूखी चीजों में प्राण डाले जा सकते हैं ये बूटियां आक्सिकारक शती वे पराबैंगनी शती से चूहों और कीटों की कोशिकाओं की रक्षा करते हैं तथा उनकी मरम्मत में मदद करते हैं तो क्या सिले जिनेला ब्रायोप्टेरिस ही रामायन काल की संजीवनी बूटी है सच्चे वैज्ञानिकों की भाती गणी शय्या वे उनके साथी जल्द बाजी में किसी निश्कर्ष पर नहीं पहुछना चाहते थे सच्चे वैज्ञानिकों की भाती गणेशया वे उनके साथ ही जल्दबाजी में किसी निश्कर्ष पर नहीं पहुचना चाहते उनका कहना है कि दूसरे पौधे डेस्मो ट्रायकम फिंब्री एटम का दावा भी कमतर नहीं है अब इन दो प्रजातियों के बीच फैसला करने के लिए और शोदगी जरूरत है इसके संपन्न होते ही रामायन कालीन संजीवनी बूटी शायद हमारे सामने होगी भारतिये वैज्ञानिकों की संजीवनी की खोज आज भी जारी है तो आपको संजीवनी बूटी के इस अद्भुत खोज की कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा वीडियो को लाइक और शेयर कर चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकुल भी मत भूलिएगा